हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CTET Result 2024 आपका कब तक आ जाएगा, जो आपका एग्जाम अभी हुआ है और आपके आंसर की आप लोगों ने सबने देख ही ली होगी। आंसर की के बारे में सारा डिस्कशन हम कर चुके हैं, कैसे देखनी है, कैसे डाउनलोड करनी है, देख भी ली आपने, मैच भी कर ली होगी, मैचिंग वाली वीडियो भी मैंने बना दी थी, वो सारी बातें हम जो है डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। लेकिन CTET result kab aayega ये तो बात करेंगे, उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि सीटेट रिजल्ट आने पर आंसर की के अकॉर्डिंग आपके रिजल्ट में नंबर घटेंगे या बढ़ेंगे, किसके नंबर आपके घटेंगे और किसके नंबर आपके बढ़ेंगे। जी हाँ, अब यहाँ पे घटने वाला नाम सुन के आप लोग डरना मत, क्योंकि ये रियलिटी है। मतलब मैं आपको यहाँ पे रियलिटी बताने आया हूँ कि सबके नंबर नहीं बढ़ने वाले, कुछ लोगों के नंबर घटेंगे भी। किन लोगों के घटेंगे, किन के बढ़ेंगे, वही आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। तो डरने की जरूरत नहीं है, ध्यानपूर्वक सारी बातें समझ लेना और एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपको चीज़ें समझाने वाला हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और उससे पहले बाकी आ, आंसर की के चैलेंज के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन दोबारा थोड़ा सा बता देता हूं, क्योंकि बहुत सारे नए स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे होंगे, ये पक्की बात है, क्योंकि हर बार जो है कुछ ना कुछ बहुत सारे नए बच्चे भी वीडियोस को देखते हैं, ज़रूरी नहीं कि हमारे सब्सक्राइबर ही देखते हैं। तो जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उनको तो पता है, लेकिन जो नए बच्चे हैं वो भी ध्यानपूर्वक सुन लो कि आंसर की पे चैलेंज करना पड़ता है आपको नंबर बढ़वाने के लिए। अब उसमें जो है आपके बहुत सारे पैसे भी लगते हैं, है ना। उसमें एक हज़ार रुपये एक, एक प्रश्न के चैलेंज करने पर लग जाते हैं। अगर आपने दस प्रश्न किए तो दस हज़ार रुपये आपके लग जाएंगे। तो उसके लिए आप लोगों को चैलेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं उसकी तरफ से चैलेंज कर रहा हूँ। मतलब मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी चैलेंज कर दिए हैं और अभी मैं और भी करने वाला हूँ। जैसे जैसे मेरे पास जो है इकट्ठे हो रहे हैं क्वेश्चंस और जो हम एनालिसिस कर रहे हैं उसके बेस पे हम जो है क्वेश्चंस को चैलेंज कर रहे हैं, आंसर की को चैलेंज कर रहे हैं। तो उसमें काफ़ी सारे मतलब ऐसे पचास हज़ार, साठ, सत्तर हज़ार रुपये लग जाएंगे, कोई बात नहीं, वो पैसे मैं अपनी तरफ से लगा रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि सबके नंबर बढ़ सकें। तो हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उन सभी के नंबर बढ़वाने की कोशिश है, सभी के नंबर आपके बढ़ेंगे। तो जितने भी नए स्टूडेंट हैं उनसे कहना यह है कि आप लोग भी हमारे सब्सक्राइबर बन जाओ अगर आप फायदा उठाना चाहते हैं। जल्दी से अभी अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो तभी आप सब्सक्राइबर बन जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना, बेल आइकन से आपको नोटिफिकेशन और सारी जानकारी मिलती रहती है। तो सब्सक्राइब कर लिया होगा आपने, जल्दी से कर लो फटाफट से। जितने लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे उन सबके नंबर बढ़ेंगे, ये बात पक्की है। तो मैं आप लोगों के लिए इसके लिए काम कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए बाकी वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि बहुत अच्छी वीडियो है, आपके फायदे की वीडियो है, तो लाइक करना तो बनता है। अब मैं यहाँ पे आपकी जो है ये बताता हूँ कि कैसे नंबर बढ़ते हैं और कैसे आपके घटते हैं, ये चीज़ समझ लीजिए एक बार। देखिए सबसे पहले तो आपको अगर मैं ये बताऊं कि आपका जो रिजल्ट आएगा वो कब तक आ जाएगा, है ना। तो जैसे आंसर की आपकी आती है चौबीस जुलाई को आपकी आंसर की आ गई है ना, तो चौबीस जुलाई के बाद आपका जो रिजल्ट आएगा वो उसमें दस दिन का समय लगता है एवरेजन। तो आपका यूं मान के चलो आप कि पाँच अगस्त से पाँच अगस्त से आपका जो है दस अगस्त से पहले पहले, दस तो मैं ज़्यादा ही बोल रहा हूँ, लेकिन एक लेके चलते हैं, पाँच अगस्त से अब छः को आ जाए, सात को आ जाए, इतने में आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा। नंबर कैसे बढ़ेंगे कैसे घटेंगे अगर इस पर बात करें तो देखो कैसे बढ़ते हैं। अब जो आंसर की पे, जो ऑफिशियल आंसर की जो आपकी सीबीएसई ने जारी की है, उसके हिसाब से अगर उसने किसी प्रश्न का उत्तर गलत दिया है, मान लीजिए एक प्रश्न है यहाँ पर आपका, यहाँ पे प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर एक है आपका मान लीजिए, और ये एक प्रश्न है, इसके ऑप्शन है आपके ए, बी, सी और डी। अब यहाँ पे इसका सही आंसर जो है वो है आपका ए, है ना, और सीबीएसई ने आपका आंसर दे रखा है इसका सी, मतलब सीबीएसई के हिसाब से ये आंसर है, लेकिन आपने जो अपना आंसर लगाया था वो ए ही लगाया था। आप अपनी उत्तर पुस्तिका में जो आपका ओएमआर शीट है उसमें ए ही लगा के आए हैं और सीबीएसई ने इसका आंसर सी दे दिया। तो अब हम इस पे चैलेंज करेंगे कि भैया इसका आंसर तो ए होना चाहिए, आपने सी कैसे दे दिया इसका आंसर, हमारे पास फैक्ट है, देखो इस वाली किताब में है या जनरली आपका एनईपी में या जहां पे भी आपकी बात कर रहे हैं कि इसका आंसर ए होना चाहिए। अब सीबीएसई इसको चेक करेगी दोबारा से और वो इसको ए ही कर देगी, तो आपका एक नंबर जो यहाँ घट रहा था वो एक नंबर बढ़ जाएगा। इसी प्रकार से जितने भी प्रश्न होंगे, अब जैसे कई प्रश्न ऐसे होते हैं जिसके दो आंसर सही होते हैं। अब मान लीजिए क्वेश्चन नंबर टू है आपका या ट्वेंटी थ्री, कोई भी क्वेश्चन हो सकता है, ये क्वेश्चन है, इसके ए, बी, सी और डी। अब इसमें इसने पॉजिटिव बात पूछी थी आपसे कि भाई इसमें जो है बाल विकास के बारे में कौन सा कथन सही है, लेकिन इसने पहला आपका गलत था और ये भी सही दे दिया, ये गलत, ये भी सही। अब इसमें दो ऑप्शन सही है, है ना, इसमें बी पे लिखा है विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और डी पे लिखा है विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती हैं। अब आपको लगेगा दोनों सही है, अब क्या करें भाई, दो सही है जब, तो आपने कभी ऐसा लगा दिया कि आप जो है एक बच्चा डी लगा के आ गया इसका आंसर और दूसरा बच्चा बी लगा के आ गया, लेकिन एक बच्चा ऐसा है जिसने ए ही लगाया है इसका, तो ए वाले का तो गलत होना ही है क्योंकि वो तो गलत ही था। लेकिन अगर आपने बी और डी में से कोई में से भी एक लगाया है तो इनमें से आपका नंबर, इसका कॉमन नंबर दोनों को ही मिल जाएगा, बी वाले को भी डी वाले को भी, दोनों को ही, तो ये नंबर आपके बढ़ जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि सीबीएसई कई एक क्वेश्चन ऐसा दे दिया उसने जिसके चारों ही ऑप्शन आपके गलत हैं, यानी कि एक प्रश्न पूछा था आपसे, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। अब चाहे इसमें आपने कोई सा भी आंसर लगाया हो, ए लगा दिया हो, बी लगा दिया हो, सी या डी, ये नंबर मिलेगा सभी को, ये नंबर मिलेगा सभी को, सभी का नंबर इसमें बढ़ जाएगा। लेकिन घटेगा कैसे? घटेगा तब, मान लीजिए अभी आपने एक क्वेश्चन था यहाँ पर, मान लीजिए क्वेश्चन जो भी था आपका पचास नंबर का क्वेश्चन था मान लीजिए, अब इसके चार क्वेश्चन ऑप्शन थे ए, बी, सी और डी। इसमें क्या था, इसमें आपने ए लगाया हुआ है, है ना, ए आपने इसका आंसर लगा के आए हैं आप अपनी ओएमआर शीट में। अब आंसर की रिलीज हुई और आंसर की में भी सीबीएसई ने ए ही दे दिया आपका, है ना, इसमें आपने भी ए लगाया था और आंसर की में भी ए ही आ गया आपका, तो आपका नंबर तो मिल गया आपको। अब ऐसे ऐसे मान लीजिए पांच क्वेश्चंस भी है तो पांच नंबर आपको मिल गए, लेकिन इसका फैक्ट बेस्ड आंसर जो रियलिटी में इसका आंसर था डी, अब हम जैसे लोग चैलेंज करेंगे, क्योंकि हम तो रियलिटी पे काम करेंगे, हम ऐसा तो नहीं है कि आपका आपने अगर गलत लगा दिया होगा तो हम गलत को सही ठहराएँगे, ऐसा हो नहीं सकता। तो कुछ बच्चे इसको डी ही लगा के आए होंगे, तो जिन्होंने ए लगाया होगा, सीबीएसई ने भी आंसर की में ये दे दिया, लेकिन एक्चुअल में इसका आंसर होना चाहिए था डी, तो जब वो इसको चेंज करेगा तो आपका ये नंबर घट जाएगा। तो अगर आपका आपने गलत लगा रखा है, आ, आपने तो ऑलरेडी गलत लगा रखा था, वो सीबीएसई ने भी गलत बता दिया, इसलिए आपको आपको लग रहा है कि हमारा नंबर बढ़ गया, लेकिन ये जब रियल में जब फाइनल आंसर की आपकी रिलीज होगी रिवाइज्ड वाली या रिजल्ट आएगा आपका, तो रिजल्ट में आपका नंबर कट जाएगा, तो यहाँ पे आपके नंबर घटते भी हैं। तो अगर इस प्रकार के प्रश्न है, अब इस प्रकार के प्रश्न मैं नहीं बता सकता आपको, ये तो आपको ही पता होगा कि आपने क्या आंसर लगा रखा है ना, ये आपको ही पता होगा आपने कौन सा ऑप्शन लगा रखा है। तो इस प्रकार से आपके नंबर जो है यहाँ पे घट भी जाते हैं भाई। अब ऐसे अगर दो तीन क्वेश्चन आ गए मतलब, या चार पांच क्वेश्चन ऐसे आ गए जिसमें सीबीएसई ने जो गलत आंसर दे रखा था, गलत ही आपने लगा रखा था, अब सीबीएसई उसको ठीक करेगी तो आपका वाला तो गलत ही था, तो आपका नंबर वो घटना ही घटना है। तो कुछ हद तक ये नंबर भी आपके घट सकता है। अगर मैं एवरेजन बात करूं तो भाई इसमें आप कहोगे कि सर कितने घटने की उम्मीद है या कितने बढ़ने की उम्मीद है, क्या अंदाज़ा लेके चलें, तो इसमें कोई फिक्स बात नहीं होती। अब आपकी नज़र में तो वो क्वेश्चन सही था ना, मतलब भले ही सीबीएसई उसको बाद में गलत कर रही है, मतलब सीबीएसई ने जब उसको करेक्ट किया तो आपका नंबर घटेगा, लेकिन वो एक्चुअल में था तो गलत ही, वो आपको भी नहीं आता था प्रश्न, आपको नहीं आता था तभी आप उसका आंसर गलत लगा के आए, तो उसमें आपको अफसोस करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर एक दो नंबर घटता भी है तो आपको अफसोस करने की उसमें कोई ज़रूरत नहीं है, और उसमें मैं आपको बचा भी नहीं सकता अगर ये इस तरह का नंबर आपका घटता है, क्योंकि आपने गलत ही उत्तर लगाया था, तो भी इसमें गलत में हम कुछ नहीं कर सकते, आप भी कुछ नहीं कर सकते। तो ये तो एक दो नंबर जो घटेगा आपका वो घटेगा ही भाई। बाकी बढ़ने वाला हिसाब यह है कि जो गलत आंसर थे और मतलब आपने सही कर रखा होगा और सीबीएसई ने गलत कर रखा होगा, वो बढ़ेगा आपका। बाकी कॉमन वाले जो मैंने आपको बता दिया इस प्रकार से, तो ये नंबर आपके बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए यही जानकारी आपको देनी थी आज की वीडियो में। बाकी उसके अलावा तो ये कह सकता हूं मैं आपसे कि जिन लोगों के नंबर बहुत ज़्यादा कम है, जिनके बिल्कुल ही पचास साठ ही नंबर है, या ऐसा लग रहा है कि अब नंबर बढ़ने के बाद भी नहीं पास होना, तो वो तो नेक्स्ट सीटेट की तैयारी स्टार्ट कर दो, सीधी बात ये है, है ना। और नेक्स्ट सीटेट की क्लासेस आपकी स्टार्ट हो चुकी हैं ऑलरेडी, आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना। और मैंने अभी एक नेक्स्ट सीटेट से रिलेटेड अपडेट डाली थी कि कब आ सकता है, कैसे फॉर्म भरे जाएंगे, वो सब चीज़ें, तो वो ये वीडियो आप जाके देख लेना, सीटेट फॉर्म फिलअप 2024, तो ये वीडियो आपको मिल जाएगी सबसे ऊपर ही, और इस वीडियो को जाके देख लो आप लोग। इसमें सारी जानकारी आपने मैंने दी है कि सिलेबस चेंज हो रहा है तो कैसे होगा, क्या पैटर्न रहेगा, एग्जाम पैटर्न, क्या आपकी निगेटिव मार्किंग रहेगी या कुछ और भी, जो भी अपडेट्स हैं वो सारी बातें इसमें बता दी हैं। ये वीडियो जाके देख लो आप लोग। बाकी नोट्स अगर चाहिए होंगे, नोट्स आपके ऐप पे मिल जाएंगे, SA Teacher Academy play store पे मिल जाएगा, ठीक है। ऐप है हमारा, ये प्ले स्टोर से डाउनलोड करके ले लेना, ठीक। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिसने नहीं कर रखा है, जल्दी से, आपके बहुत काम आएगा, आपके फ्यूचर तक जुड़ा रहेगा, आपकी नौकरी तक आपके साथ रहेंगे। सो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, बाकी वीडियो को लाइक शेयर कर देना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।